नमस्कार साथियों, welcome आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेले जाने वाला है West Indies versus South Africa के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 26 अगस्त को खेले जाने वाला है, बारह बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होगा Brian Lara cricket stadium West Indies की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हमें ट्रंप कार्ड खिलाड़ी कौन सा देखने को मिलेगा? पिछले मैच में दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था निकोलस पूरन, स्टब्स दोनों खिलाड़ी आज के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि पिच के अनुसार दोस्तों यहां पर बैटिंग करना काफी ज्यादा मुश्किल है। ओपनिंग बैट्समैन आपको जल्दी आउट होते हुए नजर आएगा। कुछ उसी प्रकार से दोस्तों हमारी ग्रैंड लीग की टीम ने रैंक की है और कुछ उसी प्रकार से दोस्तों हम आज का मैच कवर करेंगे। आज के मैच में कौन कौन सा खिलाड़ी ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, किस खिलाड़ी को हम कैप्टन लगा के चलें, कौन सा खिलाड़ी वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिल सकता है, कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी वेस्ट इंडीज की तरफ से देखने को मिलेंगे और कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम से देखने को मिलेंगे, क्या कॉम्बिनेशन बना के चलें अपनी यूनिक जीएल टीम का और क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए हमारी हेड टू हेड टीम का। तो ये पूरी जानकारी दोस्तों आपको वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। बात करेंगे सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि Brian Lara cricket stadium West Indies की जो पिच है वो कैसी है, उसी के हिसाब से दोस्तों जीएल प्लस एसएल दोनों टीमों का कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे। तो पिच दोस्तों आपको बैलेंस्ड पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर 10 टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम के विनिंग चांसेस कम देखने को मिलेंगे, यानी कि अभी तक चार मुकाबले जो टीम पहले बैटिंग करके गई है उसने विन किए हैं, छह मुकाबले दोस्तों सेकंड बैटिंग करने वाली टीम टीम ने विन करके रखे हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो जो टीम दोस्तों पहले बैटिंग करती है उसका एवरेज स्कोर लगभग 133 के करीब देखने को मिल सकता है। सबसे ज्यादा स्कोर यहां पर इंग्लैंड का है दो सौ सड़सठ रन का और सबसे कम स्कोर युगांडा का है ओनली 40 रन पे ऑल आउट। और ये वाला मुकाबला दोस्तों आपको एशिया कप का देखने को मिलेगा क्योंकि यहां पर युगांडा प्लस में आपको नामीबिया जैसी छोटी छोटी टीमें दोस्तों इस ग्राउंड पर खेल चुकी है पहले मुकाबला एशिया कप का। उसके बारे में मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं कि किस प्रकार का परफॉर्मेंस करके गई थी ये छोटी छोटी टीमें। उसी के साथ दोस्तों बॉलिंग की बात करें, लास्ट के जो पांच मुकाबले इस पिच पर खेले गए हैं उसमें पेसर्स को बयालीस विकेट मिली है और स्पिनर्स को दोस्तों बारह विकेट मिली है। उसी के साथ स्कोरिंग पैटर्न 150 से नीचे सात बार स्कोर है टोटल 10 टी ट्वेंटी मुकाबलों में 150 और 170 के बीच में जीरो बार, 170 190 के बीच में एक बार, 190 से ऊपर इस पिच पर दोस्तों दो बार स्कोर देखने को मिला है। इस पिच की जो कंडीशन रहेगी वो ये रहेगी कि दोस्तों यहां पर बैटिंग आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी। एक तो ये है कि हाई स्कोर आपको देखने को नहीं मिलेगा कि 200 प्लस का स्कोर आपको इस पिच पर देखने को मिले। लगभग बैलेंस्ड पिच है, बॉलर्स भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करेंगे, खासकर दोस्तों पेसर्स को यहां पर विकेटें मिलेंगी। बैटिंग की बात करें तो 160 या फिर एक पैंसठ के करीब आपको आराम से स्कोर यहां पर देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग। रिसेंट में यहां पर पहला टी ट्वेंटी मुकाबला South Africa versus West Indies के बीच में मुकाबला खेला गया था। मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि वेस्ट इंडीज का होम ग्राउंड है, वेस्ट इंडीज की टीम इस पिच पर बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके जाएगी। तो एक विकेट दोस्तों यहां पर स्पिनर्स को मिली थी और नौ विकेट दोस्तों पेसर्स को। यहां पर साउथ अफ्रीका की टीम ने दोस्तों एक सौ चौहत्तर रन पे अपनी सात विकेट यहां पर गंवाई थी, लेकिन वेस्ट इंडीज की टीम ने दोस्तों अठारह ओवर में मैच को विन कर लिया था एक सौ छिहत्तर रन बना के। उसी के साथ दोस्तों अफगानिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में मुकाबला खेला गया। अफगानिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए छप्पन रन का टारगेट रखा और यहां से चेस करते हुए साउथ अफ्रीका की टीम ने दोस्तों आराम से मैच को विन किया। तीन विकेट स्पिनर्स को, आठ विकेट दोस्तों पेसर्स को। उसके बाद पीएनजी वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में मुकाबला खेला गया। यहां पर भी दोस्तों चेस करते हुए न्यूजीलैंड की टीम ने मैच को विन किया, तीन विकेट स्पिनर्स को, दस विकेट दोस्तों यहां पर पेसर्स को। उसके बाद युगांडा वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच मुकाबला खेला गया, चार विकेट स्पिनर्स को और सात विकेट दोस्तों यहां पर पेसर्स को मिली थी और यहां पर भी न्यूजीलैंड की टीम ने चेस करते हुए मुकाबले को विन किया है। यानी कि जो रिसेंट के चार टी ट्वेंटी मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं उसमें दोस्तों जो टीम चेस कर रही है, बाद में बैटिंग कर रही है, उसके विनिंग चांसेस काफी ज्यादा देखने को मिले हैं और जो टीम पहले बैटिंग करके जा रही है उसकी विकेट दोस्तों काफी ज्यादा देखने को मिली है। लगभग दोस्तों तीन बार तो ये टीमें ऑल आउट देखने को मिली है। रिसेंट में भी दोस्तों साउथ अफ्रीका ने अपनी सात विकेट गवा के यहां पर एक सौ चौहत्तर रन का टारगेट रखा था। उसी के साथ बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के अनुसार कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी टीम रिसेंट के मैचों में किस प्रकार का परफॉर्मेंस करके आ रही है। तो हेड टू हेड के लास्ट के जो दस मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों वेस्ट इंडीज की टीम ने छह मुकाबले हेड टू हेड में विन करके रखे हैं, साउथ अफ्रीका की टीम ने चार मुकाबले विन किए हैं और ये दोस्तों दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला है और ये मैच दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर ये मैच भी दोस्तों अगर वेस्ट इंडीज की टीम विन कर जाती है तो यहां से टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम कर जाएगी, क्योंकि रिसेंट में इस टीम ने एक टी ट्वेंटी मुकाबला विन करके रखा है। अगर इधर से बात करें साउथ अफ्रीका की तरफ से तो इस टीम ने दोस्तों अपना पहला टी ट्वेंटी मुकाबला हारा है और रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग दोनों टीमें पांच में से तीन मुकाबले दोस्तों यहां से साउथ अफ्रीका की टीम विन करके आ रही है और पांच में से तीन ही मुकाबले दोस्तों वेस्ट इंडीज की टीम ने विन करके रखे हैं। यानी कि हेड टू हेड के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग वेस्ट इंडीज की टीम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। एक मुकाबला दोस्तों टी ट्वेंटी का विन करके आ रही है, यानी कि दोस्तों यहां से और प्लस पॉइंट क्या रहेगा कि वेस्ट इंडीज का होम ग्राउंड है, तो शायद दोस्तों यहां से काफी अच्छा परफॉर्मेंस वेस्ट इंडीज की तरफ से देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं वेस्ट इंडीज की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में कि आज के मैच में कौन सा खिलाड़ी कैप्टन और वाइस कैप्टनसी में देखने को मिल सकता है। पिछले मैच में दोस्तों यहां से निकोलस पूरन ने काफी अच्छी बैटिंग की थी और उसी के साथ साथ दोस्तों होप ने भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। एलिक प्लस में होप, उसके साथ निकोलस पूरन, रस्तोन चेस जो कि आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है, रोवमैन पॉवेल आज के मैच में बल्लेबाजी काफी बढ़िया देखने को मिलेगी, रदरफोर्ड उसके साथ दोस्तों रोमारियो शेफर्ड जो कि सीवीसी में काफी बढ़िया चॉइस है, एकल होशन, गुडाकेश मोटी, उसके साथ मैथ्यू, फिर दोस्तों यहां पर समर जोसफ। ये आपको फाइनल प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है वेस्ट इंडीज की टीम की तरफ से। बात कर लेते हैं इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। ओपनिंग बैट्समैन यहां से एलिक जो कि रिसेंट के मैच में 40 रन, उसके बाद दोस्तों 6 रन नाबाद, फिर यहां से 42 रन नाबाद, फिर 5 रन, फिर यहां से 17 रन। रिसेंट वाले मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दोस्तों इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। हेड टू हेड में अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं, 46 रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं, ग्राउंड पे 40 रन है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दो मुकाबले इस खिलाड़ी ने अभी तक खेले हैं, जिसमें से दोस्तों 46 रन इस खिलाड़ी के पास है और दोनों के दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले साउथ अफ्रीका के खिलाफ ही इस खिलाड़ी ने खेले हुए हैं, यानी कि रिसेंट के परफॉर्मेंस में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, 40 रन बना के आ रहा है। उसी के साथ विकेट कीपर ऑप्शन होप जो कि रिसेंट के मैच में 51 रन, उसके बाद दोस्तों 0 रन, फिर यहां से 82 रन नाबाद, फिर 25 और 14 रन की दो इनिंग देखने को मिलेगी। हेड टू हेड में दो मुकाबले 51 रन है, ग्राउंड पे दोस्तों 55 का एवरेज स्कोर, 24 का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। लेकिन दोस्तों आपको जो जीएल टीम का कॉम्बिनेशन बना के चलना है उसमें आपको एक कंडीशन जरूर आपको अप्लाई करके चलनी है, क्योंकि यहां से दोस्तों एक मुकाबला वेस्ट इंडीज की टीम विन करके आ रही है और यह मुकाबला दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो साउथ अफ्रीका का जो बॉलिंग लाइनअप है, अगर थोड़ा बहुत भी आपको चेंजमेंट देखने को मिले या फिर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में कैप्टन और वॉइस कैप्टन आज के मैच में खासकर ट्राई करके चलना है, क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। बॉलर दोस्तों काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस करने वाले हैं अगर वेस्ट इंडीज की टीम दोस्तों पहले बैटिंग करती है तो। अगर दोस्तों यहां से पहले बॉलिंग करती है वेस्ट इंडीज की टीम तो ये दोनों खिलाड़ी आप लेके चल सकते हो, क्योंकि रिसेंट के मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दो, दोनों खिलाड़ियों की तरफ से देखने को मिला है। उसी के साथ नंबर 3 पे निकोलस पूरन, रिसेंट वाले मैच में 65 रन नाबाद, उसके बाद दोस्तों 66 रन नाबाद, फिर 4 रन, 11 रन और 9 रन का परफॉर्मेंस। हेड टू हेड में 23 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे 38 का एवरेज स्कोर और 27 का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। उसके साथ रोस्टन चेस रिसेंट में 4 रन नाबाद प्लस में 0 विकेट, उसके बाद फ्लॉप है 23 run 0 wicket, 17 run 0 wicket. Head to head में 6 मुकाबले 82 का एवरेज स्कोर प्लस में 5 विकेट, ग्राउंड पे दोस्तों 4 रन है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 18 का विकेट निकाल चुका है और चौंतीस चौंतीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। 20 मुकाबले अभी तक खेले हैं, 18 विकेट इसके पास है, बैटिंग भी ठीक ठाक है, 34 का एवरेज स्कोर है। ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम में कभी भी ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ रोवमैन पॉवेल रिसेंट वाले मैच में 7 रन, उसके बाद 45 रन, फिर 1 रन, 16 रन, 13 रन नाबाद। हेड टू हेड में 22 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे 13 का एवरेज स्कोर, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 24 का एवरेज स्कोर। ये खिलाड़ी भी दोस्तों आपकी टीम में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। अगर ओपनिंग बैट्समैन जल्दी फ्लॉप होते हैं तो इस खिलाड़ी की तरफ से 40-50 रन आपको आराम से देखने को मिल जाएंगे। रदरफोर्ड जो कि रिसेंट के मैचों में बैटिंग नहीं है, उसके बाद 22, 0, 15 रन 1 विकेट, उसके बाद 4 रन, हेड टू हेड में फ्लॉप है, ग्राउंड पे 67 का एवरेज स्कोर, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 37 का एवरेज स्कोर है। उसके साथ दोस्तों बात कर लेते हैं रोमारियो शेफर्ड जो कि रिसेंट में बैटिंग देखने को नहीं मिली थी, लेकिन दोस्तों बॉलिंग से एक विकेट के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया, उसके बाद दो विकेट, फिर चार विकेट, दो रन, तीन विकेट, हेड टू हेड में तीन विकेट है, ग्राउंड पे भी तीन विकेट है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इकतालीस मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हैं, इकतालीस विकेट है और अट्ठाईस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। एकल होशन रिसेंट के मैच में एक विकेट, उसके बाद तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, हेड टू हेड में चार विकेट है, ग्राउंड पे सात विकेट और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनचास विकेट दोस्तों यहां पर एकल होशन ने अभी तक कंप्लीट की हुई है। अट्ठावन मुकाबले ये खिलाड़ी खेल चुका है। गुड़ाकेश मोटी जो कि रिसेंट के कंटिन्यू दो मैचों में दोस्तों जीरो जीरो विकेट, उसके बाद एक विकेट, फिर यहां से फ्लॉप, फिर दोस्तों दो विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया, हेड टू हेड में आठ विकेट, ग्राउंड पे छह विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इक्कीस विकेटों के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया है। लेकिन रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप था, मैंने पहले ही बता दिया था एक ही स्पिनर आपको लेके चलना है वेस्ट इंडीज का, या तो आप एकल होशन को ट्राई करके चल सकते हो या फिर गुड़ाकेश मोटी को ट्राई करके चल सकते हो। उसी के साथ मैथ्यू जो कि रिसेंट के लगातार मैचों में काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस है, रिसेंट वाले मैच में तीन विकेट, हेड टू हेड में अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं जिसमें छह विकेटों के साथ परफॉर्मेंस कर चुका है। ग्राउंड पे दोस्तों तीन विकेट है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छह विकेट अभी तक इस खिलाड़ी ने निकाली है और तीन मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हुए हैं। उसी के साथ फाइनल बॉलर यहां से समर जोसफ जो कि रिसेंट वाले मैच में दो विकेट, उसके बाद एक विकेट, फिर दोस्तों यहां पर दो विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, पांच विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, दो विकेट निकाल चुका है ग्राउंड पे और पांच ही विकेट इसके पास है हेड टू हेड में। अभी तक चार मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हुए हैं और चार के चार मैच इस खिलाड़ी ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले थे। तो ये दोस्तों फाइनली आपको वेस्ट इंडीज के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, तो स्टार्टिंग में दोस्तों एकल होशन मैथ्यू मैथ्यू के देखने को मिलेंगे, उसी के साथ समर जोसफ के। डेथ में दोस्तों Romario Shepherd, Shamar Joseph, Matthew और गुड़ाकेश मोटी, ये टोटल चार बॉलर हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएंगे। ऊपर के दोस्तों तीन बॉलर हैं जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। उसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें जो कि टोटल दोस्तों चार बेंच प्लेयर देखने को मिलेंगे। ओशी मकोय है, उसी के साथ फेबन एलन है और सिमरन हेटमायर है और जॉनसन चार्ल्स है। टोटल चार बेंच प्लेयर है। कोई भी अपडेट होता है वो अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। उसी के साथ प्लेयर बैटल की बात करें तो यहां से ओपनिंग बैट्समैन जो कि आपको जॉनसन चार्ल्स देखने को मिल सकता है अगर खेलता है तो, तो यहां से बाथमैन एक बार आउट कर चुका है, तीन बॉल अभी तक करवाई थी और एक ही रन दिया था, प्लस में एक बार आउट किया है। एलिक की बात करें तो एक बार बाथमैन, होप की बात करें तो इसको भी बाथमैन एक बार आउट कर चुका है। निकोलस पुरन को एडन मार्करम और लुंगी एंगिडी ये दोस्तों एक एक बार आउट कर चुके हैं। और रस्तोन चेस को लुंगी एंगिडी दोस्तों एक बार आउट कर चुका है। रोमन पोअल को मफाका और यहां से एडन मार्करम, उसी, उसी के साथ साथ शिमरन हेटमायर को एक बार यहां से लुंगी एंगिडी आउट कर चुका है। टोटल दोस्तों सात खिलाड़ियों का आपको प्लेयर बैटल देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ बात कर लेते हैं यहां पर साउथ अफ्रीका की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में कि इस टीम से दोस्तों हम कौन से खिलाड़ी को लेके चलें।
एक्सपीरियंस आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, जैसे कि एडन मार्करम है, उसी के साथ साथ रासी वन दुसन है। इन दो खिलाड़ियों का एक्सपीरियंस आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ दोस्तों आपको और भी काफी ज्यादा खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जो कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफी ज्यादा मुकाबले खेल चुके हैं। और ये मुकाबला दोस्तों सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है। साउथ अफ्रीका के नजरिए से देखें तो ये मुकाबला दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा साउथ अफ्रीका की तरफ से। और अगर आज के मैच में फिर से दोस्तों वही परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा बॉलिंग से, तो यहां से फिर से सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबला यहां से साउथ अफ्रीका की टीम दोस्तों हारती हुई नजर आएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। विकेट कीपर ऑप्शन रेयान जो कि रिसेंट के मैच में चार रन, दो इनिंग दोस्तों काफी अच्छी थी, 89 रन और उनतीस रन। बाकी के मैचों में दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप है। हेड टू हेड में ग्यारह का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे चार का average score, T twenty format में ग्यारह का एवरेज स्कोर है, चार मुकाबले खेल चुका है, टोटल सैंतालीस रन है। उसी के साथ रीजा हेनरिक्स रिसेंट के मैच में चार रन, उसके साथ उनतालीस, सत्रह, चार रन नाबाद, सत्ताईस रन, इकतीस का average score head to head में, तैंतीस का एवरेज स्कोर ग्राउंड पे, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनतीस का एवरेज स्कोर है। ये खिलाड़ी दोस्तों आज के मैच में परफॉर्मेंस करेगा, तीस प्लस रन निकाल के देने वाला है, लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है क्योंकि रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप था। उसी के साथ राशि वन दुसन जो कि रिसेंट के मैच में पांच रन, उसके बाद दोस्तों तीस रन नाबाद है, चौदह रन बैटिंग नहीं, पांच रन, पंद्रह रन, पच्चीस प्लस रन दोस्तों यहां से राशि वन दुसन की तरफ से देखने को मिलेंगे। हेड टू हेड में दस मुकाबले दो सौ तैंतालीस रन है, तीस का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे फ्लॉप है, एक ही मुकाबला खेला था जो कि रिसेंट में, और तैंतीस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। एडन मार्करम रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप था, बैटिंग प्लस बॉलिंग से, उसके बाद फिर से फ्लॉप, तेईस रन नाबाद, अट्ठारह रन जीरो एक विकेट और एक run zero wicket. Head to head में काफी अच्छी बैटिंग है, सैंतालीस का एवरेज स्कोर है, दो सौ तिरासी रन है, नौ मुकाबलों में दो विकेट भी निकाल रखी है, ग्राउंड पे सैंतीस रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बारह विकेट और तैंतीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। लेकिन रिसेंट वाले मैच में दोस्तों फ्लॉप है, विकेट इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिली। उसी के साथ दोस्तों स्टब्स जो कि रिसेंट के मैच में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी था, लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी देखने को मिला था और यहां से छिहत्तर रन के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया। उसके बाद इकतीस, उनतीस, बारह रन नाबाद, बीस रन नाबाद, हेड टू हेड में दो मुकाबले, बावन का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे छिहत्तर रन और अट्ठाईस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। अगर दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करती है तो यहां से आपको स्टब्स को लेके चलना है, अगर बॉलिंग करती है तो यहां से आप इस खिलाड़ी को ड्रॉप करके चलना है, ये चीज आपको नोट करके चलना है। उसी के साथ फिरारिया विकेट कीपर ऑप्शन रिसेंट के मैचों में फ्लॉप है, आठ रन हेड टू हेड में और ग्राउंड पे आठ रन, बाईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। अभी के लिए दोस्तों ड्रॉप ही करने वाला हूं। उसी के साथ यहां पर प्रतीक रिसेंट के मैच में चौवालीस रन प्लस में जीरो विकेट, सोलह रन नाबाद जीरो विकेट, चार रन नाबाद एक विकेट, बारह रन प्लस में एक विकेट। कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में काफी अच्छा चॉइस है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। हेड टू हेड में साठ रन, ग्राउंड पे चौवालीस रन, विकेट इसके पास दोस्तों अभी तक नहीं है, दो ही मुकाबले टी ट्वेंटी फॉर्मेट के खेले हुए हैं।
उसी के साथ यहाँ पर फॉर्च्यून जो कि रिसेंट के कंटिन्यू दो मैचों में फ्लॉप है, आज के मैच में भी आपको ड्रॉप ही करके चलना है। सात मुकाबले हेड टू हेड के खेले हुए हैं, दो विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे जीरो विकेट, अठारह विकेट निकाल चुका है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है, लेकिन दोस्तों अभी के लिए ड्रॉप ही करके चलेंगे। उसी के साथ यहाँ से मफाका जो कि रिसेंट के कंटिन्यू दो मैचों में एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस, हेड टू हेड में एक विकेट, ग्राउंड पे एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में डेब्यू किया था जिसमें एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया। बाथमैन को सीवीसी में पिक करके चल सकते हो क्योंकि रिसेंट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में पांच विकेट, ग्राउंड पे दो विकेट और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ग्यारह विकेटों के साथ परफॉर्मेंस है। टोटल सात मुकाबले अभी तक इस बॉलर ने खेले हैं और रिसेंट का मैचेस दोस्तों काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करके आ रहा है। उसी के साथ फाइनल बॉलर यहां से बर्गर जो कि रिसेंट के मैच में जीरो विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दो मुकाबले खेल चुका है, एक विकेट के साथ performance, head to head venue पे ये खिलाड़ी फ्लॉप है। तो ये दोस्तों फाइनली आपको साउथ अफ्रीका के फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ वाले खिलाड़ियों के बारे में, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से बर्गर और फॉर्चून, मफाका और यहां से बाथमैन, टोटल चार बॉलर हैं जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगे। डेथ में दोस्तों यहां से आपको ये चार बॉलर आपको डेथ में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। और इसी के साथ अगर इनके बेंच प्लेयरों की बात करें, मेरे को लगता है दोस्तों बेंच प्लेयर जरूर अपडेट होंगे इस वाले मैच में। सेकंड मुकाबला काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन आपको अपडेट होते हुए नजर आ सकता है। लुंगी एंगिडी आ सकता है या फिर लिजार्ड विलियम्स आ सकता है, ये दोनों खिलाड़ी दोस्तों अपडेट हो सकते हैं। दोनों का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है। लुंगी एंगिडी दोस्तों एक्सपीरियंस बॉलर देखने को मिलेगा, बयालीस मुकाबलों में बासठ विकेट इसके पास है। बाकी दोस्तों यहां से कोई भी खिलाड़ी अगर अपडेट होता है वो अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। खासकर दोस्तों ये दो खिलाड़ी अपडेट हो सकते हैं, उनका आपको रिसेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। और स्मिथ की बात करें तो इसका रिसेंट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, अगर ये खिलाड़ी खेलता है तो टी ट्वेंटी का इसका पहला मुकाबला दोस्तों होगा यहां से वेस्ट इंडीज के खिलाफ। उसी के साथ प्लेयर बैटल की बात करें, ओपनिंग बैट्समैन दोस्तों यहां से रेयान ओशी मकोय और यहां से मैथ्यू, उसी के साथ रोस्टन चेस एक एक बार दोस्तों आउट कर चुके हैं। रेजा हेंड्रिक्स को दो बार समर जोसफ, ओशी मकोय, एकल होशन, मैथ्यू और रोवमैन पॉवेल। इधर दोस्तों एडन मार्करम को ओशी मकोय और मैथ्यू एक एक बार आउट कर चुके हैं। रासीवन दुसन को दोस्तों दो बार ओशी मकोय, एक बार समर जोसफ, एक बार गुडाकेश मोटी और यहां से स्टब्स को एक बार रस्तोन चेस, एक बार रोमारियो शेफर्ड जो कि रिसेंट में ही विकेट निकाली है। टोटल दोस्तों पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं फैंटेसी के टॉप पिक खिलाड़ियों के बारे में। सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन आज के मैच में कौन से खिलाड़ी का देखने को मिलेगा, तो हाई सिलेक्शन में दोस्तों होप, निकोलस पूरन, एकल होशन, मैथ्यू, इधर से दोस्तों एडन मार्करम, स्टब्स, प्रतीक और बाथमैन। टोटल आठ खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन आज वाले मैच में देखने को मिलेगा। ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों समर जोसफ, एलिक, इधर से दोस्तों राशिवन दुसन और मफाका। टोटल चार खिलाड़ी हैं जिनका दोस्तों लो सिलेक्शन है, प्लस में आज के मैच के ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे।
बात कर लेते हैं मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में। तो यहाँ से दोस्तों मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम कुछ इस प्रकार के कॉम्बिनेशन के साथ देखने को मिलेगी, जिसमें दोस्तों मैंने captaincy Nicholas Pooran vice captain यहाँ से रोमारियो शेफर्ड को ट्राई किया है एक टीम में। सेकंड टीम में दोस्तों यहाँ पर कैप्टन आपको देखने को मिलेगा साउथ अफ्रीका का ऑलराउंडर, वाइस कैप्टन देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ से साउथ अफ्रीका का बॉलर, क्योंकि यहाँ से ये दोनों खिलाड़ी परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। एक टीम में दोस्तों आपको पांच बॉलर देखने को मिलेंगे, तीन ऑलराउंडर, दो बैटिंग सेक्शन और एक यहां से विकेट कीपर ऑप्शन। और सेकंड टीम के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो ये टीम दोस्तों मेरी थोड़ी सी सेफ टीम है, जो कि पिछले मैच के अकॉर्डिंग मैंने बनाई है, जो कि पिछले मैच में दोस्तों ये खिलाड़ी परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। तो ये मेरी दोस्तों फाइनल फैंटेसी टीम देखने को मिल जाएगी। वैसे दोस्तों सीवीसी ऑप्शन निकोलस पूरन को आप सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, स्टब्स काफी अच्छा ऑप्शन है सीवीसी में। यहां से दोस्तों रस्तोन चेस जो कि आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिल सकता है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में सीवीसी काफी अच्छा चॉइस होगा। अगर दोस्तों यहां से अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बॉलिंग करवाती है तो ये मेरी आज की दो फाइनल फैंटेसी टीमें रहेंगी। बाकी अपडेट टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।